दोस्तों कुछ और सबजियां देखते हैं सबजी मैंने आपको पहले बताया था सिंगल सबजी और प्लोरल सबजियां गाजर, गाजर, कैरट कैरट दो टाइप के होते हैं एक औरंज कैरट होती है एक रेड कैरट होती है तो carrot का जो हल्वा बनता है वो red कलर की carrot का बनता है या उसको शायद डेली carrot भी बोलते हैं कुछ लोग निम्बू निम्बू लेमन आप लेमन का juice पीते हैं तो निम्बू मूली मूली राडिश मूली का पराठा बनता है तो ये मूली मिर्ची आप क्यूंके हम vegetables की बाद कर रहे हैं तो यहां जो मिर्ची होगी वो green chilli की क्यूंके red chilli गोती है वो अनलों में आती है तो मिर्ची धनिया धनिया भी दो type का होता है एक green धनिया होता है जो vegetables में आता है और और जो seeds होते है wanna मसाले में आते हैं, तो धनिया मतलब कोरियांडर पैठा पैठा यह पैठा यह पैठा नहीं, इसको खाली एक एन का साउंड होगा, you don't have to say it loudly, it is just पैठा कई लोग पैठे को कद्दू भी बोलते हैं, वो येलो कलर का होता है, बड़ा सा पैठा, अर्भी, अर्भी व्याने, यह उसका प्रनांसेशन है, अर्भी कॉलकेसिया, इंग्रिश में उसको कॉलकेसिया बोलते हैं, यह है सूरन जिमीकन, यह जिमीकन का स्पैलिंग, इसका प्रनांसेशन, जिमी कंद को बोलते हैं elephant foot वो मोटा सा होता है बाहर बिल्कुल black या brown color कुछ तो भी होता है उसको छील के उसके बनाते हैं सबजी तो जिमी कंद खीरा खीरा अदरक अदरक ginger सैंजन सैंजन यानि drum stick तो कुछ और सबजी देखते हैं फिर इसका revision कर लेते हैं गाजर carrot निम्बू lemon मूली radish मिर्ची मिर्ची green chili याद रखना red chili मसाले में आती है धनिया धनिया coriander leaves और coriander की जो seeds हैं वो मसालों में मिलती हैं पैठा पैठा pumpkin येलो कलर का और white कलर का दो टाइप के pumpkin आते हैं अर्भी अर्भी कुलकेशिया जिमीकन सूरन elephant foot कीरा कीरा क्यूकमब अदरक अदरक ginger सेंजन सेंजन drumstick I hope this is going to be easy आपके लिए आसान होगा तो एक बार और इसको मेरी फ्रेंड आपको तमिल में बता देगी तो फिर आपको अच्छे समझ में आ जाएगा क्या जाएगा क्या जाएगा क्या जाएगा